नमस्कार। प्रस्तुत है REASONING अर्थात metalability अर्थात baudhikyogyata का यह पार्ट सेवन वीडियो। प्रश्नों को, को शुरू करने से पहले आ, मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो REASONING के प्रश्न होते हैं इनको सॉल्व करने के लिए कई मेथड्स यूज हो सकते हैं, अर्थात कई तरीके से आप इसको हल कर सकते हैं। लेकिन परीक्षा में आपके पास समय सीमित होता है, उस सीमित समय में ही उसको हल करना होता है। तो इसके लिए आपको, अ, प्रश्नों को हल करने का जो ट्रिक है वो जानना ज़्यादा आवश्यक है, तभी आप सीमित समय में, अ, सभी प्रश्नों को हल कर पाएंगे। अन्यथा एक ही प्रश्न में बहुत सारा समय आपका लग जाएगा, लग जाएगा। तो जब मैं प्रश्नों को हल करूं, अ, तो आप उस ट्रिक को देखें और ट्रिक को समझें और ट्रिक को याद रखें। अगर आप ट्रिक को याद रखेंगे तो, अ, ये, अ, सारे प्रश्न आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएंगे और चुटकियों में, सेकंडों में आपका प्रश्न हल हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जो पहला प्रश्न हमने लिया है ये cmms 2024 अर्थात झारखंड में होने वाले मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति, अ, 2024 का यह प्रश्न है। 41 विद्यार्थियों के वर्ग में राजेश 25वां स्थान लेता है। अंत से राजेश का स्थान क्या है? मतलब शुरू से उसका स्थान अगर हम गिनते हैं तो 25वें स्थान पर है, तो अंत से हम गिनेंगे तो उसका स्थान क्या होगा? बहुत ही आसान, अ, अ, सवाल है यदि आप ट्रिक का इस्तेमाल करें। सिंपल आप क्या करें कि ये जो कुल विद्यार्थी हैं इससे ये जो 25वां स्थान है ना, इससे एक कम कर दें, 24, इसमें से 24 घटा दें तो आप ये देखिए क्या आता है, 11 से 7 गया 4 और ये 3 से 2 गया 1, तो ये अंत से राजेश का स्थान होगा 17वां। बस इस ट्रिक को आप याद रखें। क्या हमने किया, कुल विद्यार्थियों से इस जो 25वां था इसे एक कम कर दिया और इसको घटा दिए कुल विद्यार्थियों में से, हमारा आ गया तुरंत आंसर। अब एक बात और, ये ट्रिक कहां से आया, कैसे बना ये ट्रिक, ये आप खुद पता करें।
अब दूसरा देखें, एक पंक्ति में महेश ठीक बीच में है, उसका स्थान उन्नीसवां है, उस पंक्ति में कुल कितने लोग हैं? ठीक है, तो देखिए यहाँ की ट्रिक होगा, ये उन्नीसवां स्थान है और ठीक बीच में है, तो इसके दोनों ओर 18-18 लोग होंगे, है ना। तो आप क्या करें, इससे एक घटाएँ, आ हो गया 18 और इसको दो से गुना करें और इसमें फिर एक जोड़ दें, तो ये हो गया सैंतीस। तो उस पंक्ति में कितने लोग थे? सैंतीस थे। अब ये ट्रिक कहाँ से आया? मैंने शुरू में ये बताया कि मान लीजिए ये उन्नीसवां है और इधर जो है कितने लोग हैं? अट्ठारह है और इधर है अट्ठारह, तो आप खुद जोड़ लीजिए अट्ठारह अट्ठारह छत्तीस और एक सैंतीस। बिल्कुल सिंपल हल है इसका। प्रश्न संख्या तीन देखिए, टिकटों के एक पैकेट में शुरुआती क्रमांक छप्पन हजार सात सौ एक है एवं अंतिम क्रमांक छप्पन हजार सात सौ पचपन है। उस पैकेट में कुल कितने टिकट हैं? देखिए जो बैंक वगैरह के कर्मी होते हैं वो बड़े आसानी से इसका हिसाब लगा लेते हैं, या जो इलेक्शन में जाते हैं तो इलेक्शन में आप देखेंगे कि वो बैलेट पेपर का बंडल मिलता है, वहाँ भी ये होता है। बड़ा मुश्किल होता है, बहुत जो नहीं जानते हैं ट्रिक को वो उन्हें आ, आ, ये पता लगाने में बड़ा दिक्कत होता है। तो बिल्कुल सिंपल है, आप जो अंतिम क्रमांक है इससे शुरू वाला क्रमांक को घटा दीजिए, तो ये हो जाएगा पाँच छः सात पाँच पाँच और ये पाँच छः सात शून्य एक, है ना। ये घटा दे रहे हैं तो ये आ गया चार और ये आ गया पाँच से घटा दिए पाँच, है ना, चौवन आया। इसमें एक और आप जोड़ दें, है ना, तो ये हो गया पचपन। तो उस पैकेट में कुल कितने टिकट हैं? पचपन है। आ, अब एक चौथा, ये आ, ये तीन प्रश्नों से थोड़ा अलग है, इसमें है अपने वर्ग में सीमा का स्थान पच्चीसवां है, अंत से उसका स्थान सत्ताईसवां है, बताएँ उस वर्ग में कितने विद्यार्थी हैं। देखिए ऐसे आप सोचते रहेंगे सोचते रहेंगे तो बड़ा मुश्किल होगा इसको हल करना, लेकिन मैं जो ट्रिक बता रहा हूं उस ट्रिक से आपका पांच सेकंड के भी नहीं लगेगा और आपका हल हो जाएगा, है ना। क्या करें, ये 25 और 27 को जोड़ दें, जोड़ दिया, पच्चीस जोड़ सत्ताईस, कितना हो गया? सात पांच बारह का दो, हाथ मेरा एक, दो दो चार और एक पांच, तो यह आ गया बावन। इससे एक घटा दे, इक्यावन। तो उस वर्ग में कितने विद्यार्थी थे? इक्यावन। तो एक बार इस ट्रिक को मैं फिर से दोहरा दे रहा हूं। जब इस तरह का प्रश्न रहे तो ये पहला वाला जो शुरू से उसका स्थान है और अंत से स्थान है, दोनों को जोड़िए, जोड़ के एक घटा दीजिए, आराम से इसका आंसर निकल गया। अब ये देखिए पांचवा नंबर सवाल। तो ये पांचवा नंबर सवाल पहले नंबर जैसा ही है, बिल्कुल पहले जैसा है। तो हमने क्या किया था, ये जो कुल विद्यार्थी थे उससे ये जो पचासवां है उससे एक कम कर दिया है हमने। कितना किया, पचास को कम कर देंगे तो उनचास हो जाएगा, और ये हम घटा देंगे, पंद्रह से नौ छः, और यहाँ छः हो गया, छः से चार दो, यानी किस स्थान पर है वो, छब्बीसवें स्थान पर है। अंत से उसका स्थान होगा छब्बीसवां। ये प्रश्न संख्या छह, ये देखें, ये जो प्रश्न संख्या हमारा छह है ये प्रश्न संख्या तीन से मिलता जुलता है। तो यहां थोड़ा सा अंतर है कि यहां रुपए का कितने रुपए मांगा गया है, यहां संख्या नहीं है, कितने रुपए हैं। प्रश्न संख्या तीन में था संख्या मांगा गया था, तो ठीक उसी तरह से बनाएंगे। ये देखिए अंतिम दो आ, जो अंक है वो देख रहे हैं, तो ये है पचहत्तर, इससे बन गई पचहत्तर, ये पचासी। तो हमने क्या किया था आ, कि ये आ, अंतिम से जो अंतिम क्रमांक है उससे शुरुआत का जो क्रमांक है उसको घटा दिया था। तो पचासी से पचहत्तर घटाएंगे तो कितना आएगा, दस आता है। इसमें एक और जोड़ देंगे ग्यारह। अब ये रुपये पूछ रहे हैं, है ना, तो दस दस का नोट है, तो ग्यारह को हम क्या करेंगे, दस से गुना कर देंगे, तो हो गया कितना, एक सौ दस रुपया। ये एक सौ दस रुपया। अब प्रश्न संख्या सात, तो प्रश्न संख्या सात भी जो है वो प्रश्न संख्या एक और प्रश्न संख्या पांच की तरह ही है।
तो आप खुद इसको निकाल लेंगे बिल्कुल आसानी से। चलिए फिर से मैं बता देता हूं, जो उन प्रश्नों को नहीं समझ पाए होंगे उनके लिए मैं फिर से दोहरा देता हूं। क्या करते हैं हम, कुल से ये एक घटा के इसको इससे घटा देते हैं, मतलब ये जो पच्चीसवां स्थान है ना, इसको चौबीस कर देते हैं और पचास से घटा देते हैं, बस वही हमारा आंसर होगा। ये चौबीस है ना, दस से चार छः और ये चार से दो दो, तो ये आ गया छब्बीसवां। अब ये देखिए प्रश्न संख्या आठ, एक पंक्ति में रहीम शुरू एवं अंत दोनों ओर से सत्रहवें स्थान पर है, उस पंक्ति में कुल कितने लोग हैं? आप इससे पहले वाले प्रश्नों को थोड़ा सा स्क्रॉल करके जाएं और देखें ये आ, किसके जैसा है। ये प्रश्न संख्या दो ही जै, दो जैसा ही है। तो इसमें हमने क्या किया था, प्रश्न संख्या में जो हमने किया था यहां भी करेंगे। ये जो स्थान है ये बीच में है, ये सत्रहवें में है क्या, शुरू और दोनों से, ये शुरू से भी हम गिनते हैं तो सत्रहवें पर है और अंत से भी गिनते हैं तो वो सत्रह सत्रहवें पर है, यानी बीच में है। तो इसमें हम क्या, हमने क्या किया क्या, आ, क्या किया था, सत्रह से एक घटा देंगे सोलह, सत्रह से घटा इसको दुगना कर देते हैं और इसमें एक जोड़ देते हैं, तो सोलह दूनी बत्तीस और एक तैंतीस, हमारा आंसर क्या हो गया तैंतीस। अब प्रश्न संख्या नौ आप देखें, इक्यावन विद्यार्थियों के वर्ग में राजू सत्रहवें स्थान पर है, अंत से राजू का स्थान क्या है? तो इस तरह के कई प्रश्न हमने इससे ऊपर हल किया है, तो यह प्रश्न मैं आपके लिए छोड़ता हूं, इसे हल करें और इसका आंसर कमेंट में लिख के दें, और साथ ही आप अपना नाम और किस जिले से हैं उसे भी अवश्य लिखेंगे। प्रश्न संख्या दस, इस तरह का भी प्रश्न हमने हल कर दिया है। इसके लिए भी मैं यही कहूंगा कि आप स्वयं से हल करें और कमेंट में इसका आंसर और साथ ही आप कहाँ से हैं, अगर हो सके तो आप स्टूडेंट हैं या टीचर हैं, अगर आप स्टूडेंट हैं या टीचर हैं तो अपने स्कूल का नाम भी लिखें तो और अच्छा रहेगा। तो आशा है कि ये जो दस प्रश्न हमने आपके सामने प्रस्तुत किया और इसमें जो ट्रिक हमने बताया, उस ट्रिक की सहायता से आप इस तरह के प्रश्न जब आपकी परीक्षाओं में आएंगे तो आप इसे हल कर पाएंगे। ये जो प्रश्न है सिर्फ स्कूली स्कॉलरशिप की परीक्षाओं में आते हैं ऐसा नहीं है। ये प्रश्न उन सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है जिसमें कि REASONING से संबंधित प्रश्न होते हैं। धन्यवाद।